और अब बात surgical strike पर कांग्रेस में दिग्विजय सिंह के बयान पर मचे बवाल की करेंगे। कल दिग्विजय सिंह ने surgical strike पर सवाल उठाए तो कांग्रेस ने इस बयान से ही किनारा कर लिया। आज Bharat Jodo Yatra के दौरान जब मीडिया ने दिग्विजय सिंह पर इस बात करने की कोशिश की तो कांग्रेस के मीडिया प्रभारी जयराम रमेश ने दिग्विजय सिंह को बात करने से रोक दिया। आप तस्वीरें देखिए कैसे वो आड़े आ गए जब रिपोर्टर ने उनसे सवाल पूछने की कोशिश।
That is the bulkiest charge sheet that says the nineteen people were in that charge sheet, including Masood Azhar, handiwork of Pakistan.
Enough. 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 Please allow us to walk.
Please,
Please allow us to walk now.
अभी अभी रहने दो, अभी फिर बात होगी.
बाद में बाद होगी, बाद
चलो अभी अभी दस मिनट के बाद.
प्रधानमंत्री से सवाल पूछिए.
अरे यार दस मिनट के बाद.
प्रधानमंत्री से सवाल पूछिए.
We'll ask this question, but Question is that
प्रधानमंत्री से सवाल पूछिए. आप
Bharat Jodo Yatra है.
But it is not a Bharat Jodo
Bharat Jodo Yatra.
प्रधानमंत्री से सवाल पूछिए. आइए चलिए, प्रधानमंत्री से सवाल पूछिए.
This thing.
प्रधानमंत्री से सवाल पूछिए.
अभी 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 दस मिनट के बाद, दस मिनट अभी जरा मूवमेंट होने दो.
प्रधानमंत्री
तो surgical strike को लेकर कल दिग्विजय सिंह ने सवाल उठाए थे, उन्होंने क्या कुछ कहा था ये आपको दिखा देते हैं और इस पर BJP के निशाने पर वो कैसे आ गए सुनिए।
सीआरपीएफ के लोगों ने, डायरेक्टर ने मांग की थी कि ये सेंसिटिव जोन है, इन सीआरपीएफ के जवानों को हवाई जहाज से श्रीनगर से दिल्ली भेजा जाए, लेकिन मोदी जी ने मना कर दिया। पुलवामा जो कि पूरे तरीके से terrorism का एक केंद्र बन चुका है, वहां एक स्कॉर्पियो गाड़ी उल्टी दिशा से आती है, उसकी जांच पड़ताल क्यों नहीं हुई? वो आके टकराती है और हमारे चालीस सीआरपीएफ के जवान शहीद हो जाते हैं। आज तक उस घटना की जानकारी ना संसद में उन्होंने पेश की, ना जनता के सामने रखी।
सुर्खियों में बने रहने के लिए गैर जिम्मेदाराना बयान देना ये Congress पार्टी का चरित्र है। आप भारतीय सेना के खिलाफ बोलेंगे, ये भारत बर्दाश्त नहीं करेगा। श्री Narendra Modi जी से नफरत करते करते ऐसा प्रतीत होता है कि राहुल गांधी और दिग्विजय सिंह अब अंधे हो गए हैं। देश के लिए भक्ति भाव भी जो है वो समाप्त हो गया है।